कुल्वंत सिंग विर्क दी कहाणी उलमा एक कहाणी भी पाकिस्तान दी है असे पासे तो उद्दल की आई होर खलकत दे नाल बलकार सिंग भी एक रफ्यूजी केंपच डख्या होया सी बलकार सिंग दे लाकेच कोई लम्मे चोड़े फसाद नहीं हुए सन दूर दूर दे पिंडांदे साडे जानते उथे होई वड टुक दियां केवल कहाणी येती अपडियां सन पर एक कहाणी आ ना सिर्फ हरीक दे कन्नी पैया सगों उथो दे वायू मंडल दा एक हिस्सा बन गया तेस वायू मंडल तो हिंदू सिखाने पांप लिया कि उना ले उत्थे जियोंदे रहना संभव सी एक दो दिनांची हालवगणों खलो गये पैळियां विच बी खलार्दियां रुस गया जो भी जोना वड़ना नहीं सी उनू बी जन्दा की फायदा जिना करानू लोकी कल तक लिम्ब पोज स्वार रही सन उना दे सडंदी अंगला हून लग पेगा लोकान दा अपने करान, जमेन, टगया, मजी, सब नल प्यार खतम हो गया ते बस टोरंदियां त्यारियां हून लग पेगा सेजे सेजे, आले द्वाले दी सारी हिंदू सिख वसों नमे बने रफ्यूजी केंप वलनू उठ तुरी जिमें किसे पहली जपाणी आ जानते उस विच्चों तरी डियां एक पासे नूठ नठ दिया हन पंजान सत्ता दिनाची हिंदू सेख जनता, मुसल्मान जनता तो इस तरह ड्री हो बैठी जिस तरह जटियां रलियां हुयां, दो पतलियां ते मुटियां जनसानू छाज़च पाके वखो वखकार दन दिया ए बलकार सिंग को जनोखा जे आदमी सी सारे पिंडदाओ एकला मालक सी, ये दे बाब जूदो चिट कपडिया नहीं सी पहरावे तो बिलकुल ममूले जट जाबदा सी किरसान वांगो अपने हथी वाही दा सारा काम करदा सी उदी एस आदत ने उन्हों उदे पिंडद चुवसरे मुसल्मान मुझारयां कमिया आद दे बाध नेड़ी लयांदा होया सी उदी बोलदा भी डड़ा मिठा सी, इस नाल उसले अपने पिंडदा इंतजाम बाध सैला हो जानदा सी उदी नराजगी दे डारतों पिंडदे लोका पोविच कदी चगड़ा खरूद ना कर दे उदे वड़े वागविचों कुछ मजी सदा जिले दे वड़े अफसरां पास सुवा चौनिया रनिया ते जदों वेक जान दियां ते ओना दी थान नमिया पेज दन्दा इस करके पुलसी है जाके से मैक में दे अफसर बलकार सिंग नों पुछे बेना उदे पिंड़ चरें दे किसे आदमी नों हाथ ना पास सकते पिंड़ दे लोका लें ओ सुखामी च्छां बढ़या होया सी मजबी तवसब्तूं वसलों खाली सी जो दो नमाज वेले किसी कमीन जा मुजारें वे दरू दर फिरदा वेक लन्दा ता चाट केंदा वे किदर कंदा नाल का सरदा फिर नै मसीत्ते क्यों नहीं जान्दा बुरे दे अभी आ आव एक जी लगा जाना एवे मैं आख्या हसे मैं नेगी देकर हो मकईद अभी पुछी जा वो जवाब दन्दा ते फिर अगां हेलो के हो हली ते नहीं लगना पैंदा उत्थे सेजे सेजे पैर प्या टकाना ए बलकार सिंगों नू ताड़ दा ते हुन बलकार सिंग हूर लोकां दे नाल केंप वेच अपनी जान करके सारे लाकेज पॉन ते सतकार लैंड वाले बलकार सिंग नू ए विश्वास होने चेर नहीं लगा सी के जे ओ कैमपदियां हदां तो बार किदरे गया ता मार देता जाएगा अजे अगले दिन दी गाल सी के कोल दे शेर दा एक सियाना जे अशा जिनू अपने शेर नू किसे मुसल्मान फौजी ने उनू खो के अपने पास राख ले आते होना दोहान खूब सोटे मारे शा विचार आखे मैं अपने शेर आया होया तू मेनू मार दा के होया ते फौजी आखे तो अडे फिरन दा होकम बिलकुल बांदे मैं तानू कैद कर दा तू कैमप तो बार होन दा होकम नहीं होया पर फौजी आखे मैंनू पका बता है तो अड़ा बार फिरना बंदो गया तो तू होन बचके नहीं जा सकता फिर होर मुसल्माना ने उस फौजी दा तरला मिनत करके शादी खलासी कराई ते शाव विचारा सोटे खाके कैमप आया बलकार सिंग तो तरस गया सी पर उदी ये हिम्मत नहीं सी के नेड़े दे किसे किक करतों दात्रम पान ले आवे एक ही कौतक वर्त रहा सी उनू कोई समझ नहीं आओ दे सी कैमप दे नाल लग दियां पहलियां फूला सिंग दियां सन ते उदे मुजार्या ने नाच गोंगलू विजी हो किल ठाभी सी कोई घ्याव जडियां पर दादे नो ते दादे नो गे अधे दादे नो अधे प्योंना नो दिती शे कोंभने नहीं रही सी को पतारी कौँ उन्ते वास sob दूर जोग सकता सी स्थी जिस रंग कंप दे हो और सारीं लोग सारीयां पहलियां नू सारे राहां बागगांद रखतां ते पिंडा नू दूरें वेख दे संग्ध हाँ जे फूला सिंग मुसल्मान हुंदा तो अजे भी अपनी पहली दियां बट्टां ते जम्में जम्में पहरीं टोर सकदा उदी वट्टी है छोटे-छोटे गों दा अफीम दा अमली सी केंपच पला अफीम किते ते अफीम तो बिना उदा गुजारा भी नहीं सी पर सुवाल ते इसी के अफीम उनू लिया कौन देवे कोई मुसल्मान ही होवे न ते जो ठेके चो जाके लियावे होर किसे दी शैर जान दी हिम्मत नहीं सी अखीर ता हाथ जोडे अपनी बेवसी दा वास्ता पाया ते उस मुसल्मान मुंडे ने उन्हों मेंगी सस्तीक तोड़ा फीम लिया के दिती इक खोर जाट लद्दा सिंग दी हवेली केम्प तो नेड़े इसी केम्प चौन लगयाओ कुछ लेयारिया मज्जीयों थे चाड़ाया सी इस मज्जीयों दे मुसल्मान कामे सामदे सन लद्दा सिंग रोज मुं नेरे केम्प विच्चों कोडी ते चड़ जानदा ते पिंड जाके अपनिया मज्जी चौन दा फिर दुद दा दोना कोडी ते राके दिन चड़े नाली केम्प चावड़ दा लोकियोंनु वेख व यां हो गई यांने, सिखे ना दा दुद्ध नहीं लजा सकती। जी असान तो अनुद्ध दित्ता, तो साड़ा बुरा हाल करेगा। लद्धा सिंग विचारा दोना सखनाई मोड ले आया। उके से मुसल्मान दी गालनू किस तरह मोडा पा सकता सी। पावे केंप चार चुफेरियों खुली सी और रोज चुबार ना जा सकन करके इस तरह जापदा सी। जिवेदे द्वाले परदा आया होया है। कमा दांक पाहां ते चरियां दा परदा ते कुछ घुलीयां थावां दा परदा। जिस तो परे कुछ दिस्ता नहीं सी। इस परदे पिछे पता नहीं की हो रहा सी। लोग की कार रहे सन, की सोच रहे सन, की कह रहे सन। बलकार सिंग दी आपणियां पहलियां ते कारवी इस पर दे पिछे ही सन। उन्हां पहलियां नू कौन वा रहा सी। उधियां हवेलियां जो कौन रहा सी। इस सब कुछ जानन ले उदा बड़ाई जी करता। कुछ वी यो जानना चौन दा सी। ए गल सारे केंप वले चंगी तरा जान दे सन। के जे कोई सिख केंप तो बार दी हवा खा सकदा सी। तो फोजी मोटर च बैटके। फोजी सिपाई केंप दे लोकान ले राशन ले उनले जा फसे होए हिंदू से खानू कड़न ले अपनिय मोटरांचे दरोदर फिर दे रहन दे। बलकार सिंगे जान दा सी के जे ओ चौन ता उनू ओदे पिंडल जा सकदे सा। पिंड वेखन दी चा दे वासो के बलकार सिंग ने एक दिन अपने दिल दी खाहिश फोजीयानू जा दा सी। कुझो दी केंप च चौदर करके थे कु पिंड दिया जनानियां दे बच्चे चाटो दे कोड़ पड़ गया। उनना ली बलकार सिंगो हूँ पिंड दा पुराणा सरदार सी। जिदे पिंड चुन दिया उननू कदी किसे तो डर नहीं आया सी। पर हुनते उन पिंड छड के केंप च चला गया हुया सी। ते सार पिंड नियासरा हो गया सी। आखर उने इस तरहं क्यों कीता। पिंड दिया जनानियां सोच दिया सान के पिंड छड दिया उननू पिंड दिया लोकां ते तरस ना आया। उनना दे ख्याल चो ने उनना नाल बड़ा तो खा कीता सी। जो ऐसी उतल पुतल वेले उन पिंड ये तू की कीता जनानियां दी पीड वेचो बुद्धी मोच्चन राभ्या दी अवाज आई सानू एथे छटके आप तू कोपच जा बड़ें साधी बां कीनू फड़ाईया असी तेरे पीडियां दे कमी सा अपने उला मेनू होर चोबों अबना अल्ली राभ्या ने जरा ठैर के क्या वा सरदार साधे नाल इस्तरां करनी साई तानू आद